इस वीडियो में आपको दिखाएंगे Windows 10 का wallpaper आप किस तरीके से चेंज कर सकते हो। Windows 10 का desktop wallpaper change करने के लिए आप desktop के अंदर राइट माउस बटन क्लिक कीजिए एंड यहाँ पे आपको दिखाई देगा Personalize. सिंपली ये Personalize के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा। Personalize के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो Background wallpaper change का ऑप्शन है यहाँ पे आपको डायरेक्टली देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पे आप ये Settings के अंदर आके भी आ सकते हो, जैसे कि स्टार्ट के अंदर ये जो Settings है इसके अंदर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली आ सकते हो इसके अंदर, लेकिन ये क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि Windows 10 का बाय डिफ़ॉल्ट ये जो wallpaper है ये सेट है एंड मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, इसीलिए मैं इसको सेट करके रखता हूँ। तो अब यहाँ पे चेंज करना है तो यहाँ पे देखिए Background के अंदर यहाँ पे पिक्चर है एंड चूज your picture, मतलब जो जो पिक्चर प्रीलोडेड है वो जैसे कि देख सकते हो ये है, ये एक है, ये प्रीलोडेड पिक्चर Windows 10 के अंदर जो रहता है उसको आप बेसिकली यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि ये को इसको हम लोगों ने सिलेक्ट कर लिया, अब ये जो है wallpaper बन चुका है। इसको सिलेक्ट करूंगा, इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये wallpaper बन जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो ये wallpaper बन जाएगा, ठीक है ना। तो आप बेसिकली इस तरीके से चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे दिखा देते हैं आपका जो स्टोरेज है उसके अंदर से, मतलब आपका जो हार्ड डिस्क है या कहीं पे भी आप किसी भी फोटो रखे हो तो उस फोटो को अगर आप wallpaper बनाना चाहते हो तो उस केस में आप क्या कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे कहाँ पे फोटो है हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं। This pc के अंदर जाके यहाँ पे जो है हम लोग एक फ़ोटो ढूंढ लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे अब देखिए हमारा profile picture for portfolio and इसके अंदर काफ़ी सारा फोटो है। जैसे कि यहाँ पे हाउस फोटो है, यहाँ पे रॉ इमेजेस हमारा है। तो यहाँ पे एक जैसे कि फॉर प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ पे देखिए फॉर प्रोफाइल पिक्चर के अंदर हमारा काफ़ी सारा फोटो है। तो इस फोटो को हम लोग बनाना चाहते हो तो उस केस में किस तरीके से करना है वो आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे Browse के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा, ये है Browse. इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जहाँ पे आपका पिक्चर है वहाँ पे आपको जाना है। इस तरीके का ये डायलॉग जो है आपको दिखाई देगा। सिंपली जहाँ पे है उसको आप ओपन कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पे हमारा जो है इस फोल्डर के अंदर है and for profile picture and ये है। तो जैसे कि ये फोटो को हम लोग जो है सिलेक्ट कर लेंगे, ये है। फिर यहाँ पे चूज पिक्चर के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे देखिए हमारा वो जो है wallpaper बन चुका है, ठीक है ना। अगर wallpaper फिट नहीं हो रहा है तो उस केस में आपको क्या करना होगा, उस केस में आपको यहाँ पे नीचे दिखाई देगा Fill, ये है Fill लिखा हुआ है ना यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। यहाँ पे फिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये फिट हो जाएगी, लेकिन साइड में जो है आपको ब्लैक दिखाई देगा, ठीक है ना। तो अगर आपको नहीं Stretch करना है तो ये देखिए <laughs> मतलब ये हॉरिबल दिखा रहा है। तो यहाँ पे टिल्ट है तो ये कर सकते हो, Tile, सॉरी Tile, यहाँ पे Center में ये है, Center में यहाँ पे आ चुका है। फिर यहाँ पे आप देखेंगे और ऑप्शन Span, ठीक है, यह है Span वाला ऑप्शन। जो भी है तो यहाँ पे Fill जो है हमारे लिए काम कर रहा है, तो Fill यहाँ पे हम लोग दे दिया तो ये हमारा wallpaper बन जाएगी। ये गया चीज़। एंड यहाँ पे है picture, solid colour and slide show भी आप बेसिकली जो है wallpaper बना सकते हो। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर है तो यहाँ पे Solid Color के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे एंड किसी भी एक कलर को आप सेट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए जो कलर आपको पसंद में आ जाए इसके अंदर से वो सेट कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे कस्टम कलर के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे देखिए कस्टम कलर, इसके ऊपर क्लिक करके जो जहाँ पे जितना भी कलर आपको लगाना है ना वो कलर आप दे सकते हो एंड इसका जो डार्कनेस है उसको आप कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे डन के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड वो कलर आपका सेट हो जाएगी, ठीक है। एंड यहाँ पे है Slideshow, मतलब एक से ज़्यादा फोटो अगर आप करना चाहते हो तो भी आप जो है चेंज जो है यहाँ पे सेट कर सकते हो। किस तरीके से, यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे पिक्चर है, पिक्चर्स सेट करना होगा। जैसे कि यहाँ पे Browse के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा एंड Browse के ऊपर क्लिक करने के बाद जहाँ पे आपका एक से ज़्यादा फोटो है वो प्लेस आपको सबसे पहले उस जगह के अंदर जाना है। उसके अंदर जाने के बाद यहाँ पे for profile picture, for portfolio and यहाँ पे हमारा एक फोल्डर हम लोग select final portfolio download and केजवेयर colour change beauty retouching वाला फोल्डर के अंदर जाते हैं, इसके अंदर नहीं है। फिर यहाँ पे दूसरा एक पोर्टफोलियो देख लेते हैं, रेडी पोर्टफोलियो ये नहीं है, फाइनल पोर्टफोलियो डाउनलोड इसके अंदर भी नहीं है, तो फॉर पोर्टफोलियो अनस्प्लैश इसके अंदर भी नहीं है, रॉ इमेज आर्किटेक्ट इसके अंदर भी नहीं है। तो वो अच्छा इसके अंदर क्या है ना, आपको फोल्डर सेलेक्ट करना है, सॉरी सॉरी <laughs> अभी तक मैं गलत कर रहा था। तो यहाँ पे जैसे कि देख सकते हैं फाइनल प्रोफाइल पिक्चर या जैसे कि फाइनल पोर्टफोलियो डाउनलोड एंड यहाँ पे ब्यूटी रिटचिंग, ये फोल्डर हम लोगों ने सेलेक्ट कर लिया एंड यहाँ पे चूज दिस फोल्डर, आपको फोल्डर सेट करना है, आपको इमेज ढूंढने को नहीं मिलेगा। तो फोल्डर हम लोगों ने यहाँ पे क्लिक कर दिया एंड फोल्डर यहाँ पे करने के बाद ये देखिए, देख सकते हो कितना अच्छा खासा इमेज हमारा यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे कितना टाइम पे चेंज करना है, change picture every thirty minute है यहाँ पे, तो जैसे कि वन मिनट का दूंगा तो हर एक मिनट में उस फोल्डर के अंदर जितना भी पिक्चर है यहाँ पे चेंज होते रहेगा, ठीक है। तो अगर एक से ज़्यादा एक wallpaper आपको बोरिंग लगता है तो यहाँ पे स्लाइड कर, जैसे एक मिनट हो चुका है, यहाँ पे हमारा दूसरा प्रोफाइल पिक्चर सेट हो चुका है, ठीक है ना। एंड यहाँ पे सफल भी है, सफल मतलब एक के बाद एक नहीं होगा, मतलब अलग अलग तरीके से भी हो सकता है। एंड इसके अंदर भी फील फीट का ऑप्शन है, यहाँ पे Stretch का ऑप्शन है, टाइल्स का ऑप्शन है, ठीक है, Tile का ऑप्शन है, ये देख सकते हो। Tile में होगा, छोटा छोटा फोटो होगा टाइल्स में आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे फील के ऊपर हम लोगों ने क्लिक कर देते हैं एंड यहाँ पे इसके ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो मतलब पूरा बिगिनिंग से एक के बाद एक चेंज नहीं होगा, उसका हिसाब से जब उसका एल्गोरिदम होगा ऑटोमेटिकली किसी भी एक इमेज को चूज करके wallpaper बना देगा, ठीक है ना। ये वाला ऑप्शन है। तो हम लोग क्या करेंगे, ये Slideshow वाला नहीं रखेंगे, पिक्चर के वाला रखेंगे एंड Windows 10 का बाय डिफॉल्ट इसको सेट करके रखेंगे। तो बेसिकली हमारा मकसद था किस तरीके से wallpaper चेंज करना है वो आपको दिखाना है एंड वो आपको दिखा दिया।